हेलो दोस्तो जैहीन स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल स्वरब कम्प्यूटर पे दोस्तो जीन कैंडिडेट ने टेंथ पास कर रखा है और साइट पे आई टी आई कर रखा है उनके लिए एक बहुत अच्छी वैकेंसी आचुकी है जहां फ्रेंड्स में आपको बता दू कि बोडर रोड और्गनेजिशन की तरफ से मेकेनिक, मल्टी स्किल्ड वर्कर, ड्राइवर ऐसे अन्य पदो पर वैकेंसी आई हुई है ये एक बहुत अच्छी वैकेंसी है जिनने भी टेंथ पास कर रखा है इसमें जरूर फॉर्म दोस्तो आज की वीडियो में आपको इसी वैकेंसी सरेलेट सारी जानकारी बताने वाला हूँ आप मैरे साथ वीडियो में आखिर तक बने रहनाil और अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो एसाही हर वेकेंसी की अप्डेट सबसे पहले जानने के लिए हमारे चैनल को सस्क् वेकेंसी है, driver, mechanical, transport के लिए total वेकेंसी है, अपकी current के लिए 7 और backlog के लिए 2 total आपकी 9 वेकेंसी है, vehicle, mechanic में current के लिए 235 वेकेंसी टोटल आपकी 236 वेकेंसी है, multi-skilled worker, driller की बात करें, तो इस पर आपकी 11 वेकेंसी है, multi-skilled worker, Meson की बात करें तो current में 130 और backlog में 19 vacancy total आपकी 150 vacancy है multi skilled worker painter की बात करें तो आपकी 5 vacancy है multi skilled worker mess waiter की बात करें तो आपकी 1 vacancy है total vacancy की बात करें तो आपकी 566 vacancy आपकी total है मतलब 566 पदों के लापकी vacancy आई हुई है बात करेंगे important dates के बारे में तो आपके online form दो तारिक से चालो हो चुके हैं January में जिसकी last date रहने वाली है 15 February मतलब आप 2 January से लेके 15 February तक इसमें form apply कर सकते हैं अब हम बात करेंगे इसके fees के बारे में fees किती लग रही है तो जनरल EWS और OBC वालों के लिए 50 रुपए fees लग रही है और SCST और disability जो भी SCST वाले हैं उनके लिए कोई भी fees नहीं लग रही है और person with disability उनके लिए भी कोई भी fees में नहीं लग रही है आगे बढ़ेंगे अब हम बात करेंगे इसके age के बारे में age criteria के बारे में इसमें आपकी age क्या माँगी गई है तो इसमें आपकी minimum age आपकी 18 साल माँगी गई है कम से कम आपकी age 18 साल होनी चाहिए maximum age की बात करें अगर आप multi skilled worker के post के लिए apply कर रहे है तो आपकी जो maximum age 25 साल माँगी गई है अगर आप mechanic operator और driver के post के लिए apply करते हैं तो आपकी जो maximum age 27 साल होनी चाहिए इसमें आपको relaxation मिलता है OBC वालों को 3 साल का STST वालों को 5 साल का age registration इसमें मिलता है अब हम बात करेंगे education के बारे में तो मेस के लिए आप apply कर रहे हैं मेस विटर के लिए तो आपको 10th pass माँगा गया है शिर्फ 10th pass आपके पास होना चाहिए अगर आप 10th pass है तो इसमें form apply कर सकते हैं अब multi skilled worker printer की बा बात करें तो इसमें आपको 10th pass मांगा गया है इसमें ITI मांगा है building construction में या फिर bricks Mason में आपकी ITI होनी चाहिए MSW dealer की बात करें तो इसमें आपको 10th class pass मांगा है उसके लावा कुछ भी नहीं अगर आप 10th class pass है तो आप multi skill डोलकर drill में apply कर सकते हैं driver mechanical transport की बात करें तो आपको 10th pass मांगा गया है साथ में आपके पास license होना चाहिए heavy motor vehicle का HMV license आपका मांगा गया है अगर आपके पास light motor vehicle है तो नहीं चलेगा HMV ही होना चाहिए heavy motor vehicle अब हम बात करेंगे radio mechanic के बारे में इसमें आपकी education मांगा है 10th pass साथ में आपके पास ITI certificate होना चाहिए radio mechanic में और आपके पास 2 साल का experience भी होना चाहिए radio mechanic में ITI 10th pass और 2 साल का experience मे गया हे आपके बाट करेंगे operator communication की इसमें आपको 10th class pass मांगा गया है आपके पास ITI certificate होना चाहिए wireless operator मे या तो नहीं चाहिए mechanic in motor vehicle और diesel या फिर heat engine का आंगे बढ़ेंगे इसके बाद हम बात करने वाले हैं इसके physical के बारे में इसमें जो physical होता है physical efficiency test के बारे में PT के बारे में जिसमें आपकी running होती है one mile की आपको 10 minute में पूरा करना रहता है one mile running आप 10 minute में आसानी से पूरी कर सकते हैं अब हम बात करेंगे इसमें physical standard test के बारे में इसमें आपकी chest height और weight आता है तो दोस्तो western हिमाले रिजन वालों के लिए height मांगी कई 852 cm और chest मांगा है बीना 75 और फुलाने के बाद 80 cm और weight मांगा है 47.5 kg बात करेंगे स्टन हिमाले रिजन वालों के लिए हाइट मांगी कई FO second time chest मांगा है बिना 75 फुलाने के बाद 80 cm और weight मांगा है स patting and five kg, western plane रिजन वालों के सिंट Ci चेस्ट मिनिममम 76 cm फुलाने के बाद 81 cm और वेट मांगा है मिनिममम आपका वेट होना चाहिए 50 kg इसमें इसके बाद आगे बढ़ेंगे बात करेंगे वेस्टन इस्टन प्लेन रिजन वालों के लिए तो इस्टन प्लेन वालों के लिए हाइट मांगी गई है 27 cm मिनिममम उनका चेस्ट मांगा है 75 और फुलाने के बाद 80 cm और वेट मांगा है 50 kg इसमें आपको हाइट मांगा है 157 cm और चेस्ट मिनिममम 75 फुलाने के बाद 80 cm वेट 50 kg और आपका जो वेट है 50 kg मांगा इसमें पे स्केल के बाद करें सेलरी की तो इसमें आपकी जो सेलरी है रेडियो मेकैनिक के लिए है 25,500 से लिए कैसे 1,100 रुपे तक operator communication के लिए है 19,900 से लिके 36,200 रुपे तक driver mechanical transport के लिए है 19,900 से लिके 36,200 रुपे तक vehicle mechanic के लिए है 19,900 से लि लिके 56,900 तक हर तरीके के multi-skilled worker की जो post है उसके लिए 18,000 से लिके 56,900 रुपे तक इसमें आपकी सलरी रहती है बात करेंगे इसके selection process के बारे में सबसे पहले आपका होगा return exam उसके बाद आपका physical होगा physical के बाद आपका इसमें trade test भी होता है trade test में आप जिस वी post के लिए काम आने चाहिए उसके बाद आपका होगा medical, medical के बाद आपका final selection हो जाएगा दोस्तों बाग के और अगर आपको कुछ भी doubt है तो आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं दोस्तों जय हैं